सारी दुनिया है लॉक्डाउन में कोरोना है सबका रोना डरने वाली बात नहीं है सावधानी हमको रखनी है एक मेटर की दूरी से ही बात है हम सबको करनी है बच्चों आओ पढ़ो सभी कोरोना से डरो नहीं पढ़ना लिखना है सबको आगे बढ़ना है सबको नमशकार बच्चों मैं पवन कुमारतिवारी कुमरावा इंटर कॉलेज लखनाउ से एक बार फिर आप लोगों के साथ अपने रेखिक समिकरण के दो चरवाले रेखिक समिकरण अध्याय तीन कच्छा दस के भाग चार अर्थात अंतिम भाग के साथ आप लोगों के साथ फिर प्रस्तित होगा हूँ बच्छों आज हम लोग इस अध्याय के अंतिम पड़ाओ पर हैं और आज हम कुछ महत्तुपूर्ण प्रश्नों की चरचा करेंगे। पिछले क्लास में बच्छों हम लोगों ने अंत में आखरी में एक प्रश्न आपके साथ हल किया था साब्दिक प्रश्न, साब्दिक समस् को उसके प्रश्चात हल किया था उसी में आज हम वहीं उसी प्रश्न से आज फिर प्रारंब करते हैं उसी प्रकार का एक अनुधारन के साथ हम शुरू करेंगे तो सबसे पहली बात जो आज हमको डिसकस करनी है वो साब्दिक प्रश्न के साथ करनी है बच्छों एक मैंने आप लोगों को पिछली बार दिया था अंत में आखरी में एक ग्रेकार था आपको वजगुननविधी से हल करने के लिए आशा है आप लोगों ने उसको हल कर लिया होगा और आपको वजगुननविधी बहुत अच्छे से अब समझ में भी आ गई होगी अब बच्चों हम लोग हल कर रहे हैं वो साधरन रूप से तो कैसे हैं रैखिक हैं लेकिन कई बार ऐसे समीक्रण प्राप्त होते हैं जो समाने रूप से देखने में रैखिक नहीं होते हैं लेकिन उनको उप्यूक्त प्रतिस्थापनों के दवारा हम लोग रैखिक यूग्म के रूप में परिवर्थित कर लेते हैं तो आज इसके उपर भी हम एक चर्चा करेंगे कि दो चर्के रैखिक समिक्रणों के युग में बदले जा सकने वाले समिक्रण कैसे होंगे तो उसको हम कौन से प्रतिस्थापन या क्या समझ के करेंगे इसके बारे में और फिर एक बहुत आखरी का प्रश्ण आज के भाग का अंतिम प्रश्ण बहुत ही महत्तुपूर्ण बोड की द्रिश्टी से बहुत महत्तुपूर्ण प्रश्ण आपके साथ मैं डिसकस करूंगा और उसके पस्चात ये चैप्टर हमारा फिनिश होगा तो आईए बिना देरी किये हम नूरी की आयू सोनू की आयू की तीन गुनी थी दस वर्स पस्चात नूरी की आयू सोनू की आयू की दो गुनी हो जाएगी नूरी और सोनू की आयू कितनी है आज उनकी आयू कितनी है ये बताना है अब बच्चों बड़ा मुश्किल है प्रश्ण दो बार पढ़ेंगे आप तो समझ में आएगा कि हम इसे कहना क्या चाहते हैं, इस प्रशन में पूछना क्या चाहते हैं, तो उसके लिए बच्चों ऐसे समझा जाए, मान लीजिए, आज आपकी आयू 10 वर्स है, तो आज से 5 साल पहले कितनी थी, तो आप 10 में से 5 घटा देंगे, मैं आप से बस यहां हमें इसी बात को ध्यान रखना है, लेकिन हमें आज की वर्तमान आयू दी नहीं है, तो आप जानते हैं, जब हमें ऐसे प्रशनों में जो चीज नहीं दी जाती है, उसे हम लोग मान लेते हैं, और क्या मान लेते हैं बच्चों, क्या मानते हैं, X और Y, तो यहां क वर्तमान आईउ। हमने क्या माल लिया ? X. इसके बाद हम सोनू… की वर्तमान आयु कितनी माल लें गे ? Y. वर्स. अब बच्चों सबसे पहले आप देखेंगे या आप से प्रश्य में दो बातें बहुत महत्तपूर्ण है । पहली बात कही गई पांच वर्स पूर्व की और दूसरे वाले में हमसे कहा गया दस वर्स पस्चात की तो हमें इन दोनों नूरी और सोनू दोनों की आयू हमें पांच वर्स पूर्व भी ग्याद करनी है और दस वर्स पस्चात की भी ग्याद करनी है तो आप ऐसे लिख लें पांच वर्स पूर्व, पांच वर्स पूर्व, नूरी की आयू, पहले ये सभी चीजे ग्याद कर लें, नूरी की आयू, कितनी हो जाएगी बच्चों, नूरी की आयू, आज X है, तो पांच वर्स पूर्व कितनी होगी, X माइनस पांच वर्स, और सोनू की, सोनू की आयू क कितनी हो जाएगी बच्चों, y-5 वर्स, इसके पाद आप से कहा गया है कि 10 वर्स पस्चात, तो हम 10 वर्स पस्चात भी इनकी आयू ग्याद कर लें, 10 वर्स पस्चात, नूरी की आयू कितनी है बच्चों, नूरी की आयू, कितनी होगी बच्चों, नूरी की आयू हो जाएगी, अब आज अगर x है, तो 10 वर्स पस्चात, हमें 10 इसमें जोड़ना है, तो x प्लस 10 वर्स, और सोनू की आयू कितनी हो जाएगी बच्चों, y प्लस 10, अब हमारे पास पंच वर्स पूर्व दोनों की आईू गयात है, और दस वर्स पस्चाद भी गयात है, अब हम अपने प्रस्ञ के अनुसार चलेंगे, तो पहली स्थिति क्या है? स्थिति, प्रथम इस्थिति में देखिए क्या लिखा जा रहा है? स्थिति कहती है कि नूरी की iu की तीन गुनी मतलब सोनू की iu y-5 इसका तीन गुना अगर हम कर दें तो नूरी की iu के बराबर होगा बस हमारा इसको ब्रैकेट को खोलेंगे समीकरण मिल जाएगा बच्चों और आप x और y के पद एक तरफ कर लें और अचर पदों को एक तरफ कर लें तो आपको ये समीकरण प्राप्त हो जाएगा पहला समीकरण दूसरी इस्थिति क्या कहती है बच्चों दूसरी इस्थिति ने कहा है दस वर्स पस्चाथ अब दस वर्स पस्चाथ का सोनू की आयू की दो गुनी तो सोनू की आयू कितनी है य प्लस दस इसका दो गुना कर दीजिए क्या मिलेगा ब्रैकेट खोलने पर एक्स प्लस दस बराबर टू वाई प्लस ट्विंटी एक तरफ समीकरण को कर लें तो एक्स माइनस टू वाई बराबर टैन ये समीकरण दो हो गया बच्चों पहला समीकरण ये है और दूसरा समीकरण बच्चों हमें ये प्राप्त हुआ हम इन दोनों समीकरणों को हल करेंगे अब देखिए कितना आसान है यहां आपके लिए बहुत आसान हो गया इस पहले स X का गुणांक एक, दूसरे समीकरण में X का गुणांक एक, दोनों पहले से बराबर हैं, विलोपन विधी बहुत आसानी से लग जाएगी, और आप दोनों समीकरणों को सिर्फ लिखना है, आप लिख दीजिए, हमने ये लिखा, और यहां हम लिखेंगे, X-2Y बराबर 10, और हम X के दोनों पत देखेंगे, तो समान हैं, और चिन भी बराबर हैं, तो हम क्या करेंगे, घटाएंगे, और जब घटाते हैं, तो नीचे वाले समीकरण के चिन परिवर्तित होते हैं, इससे X कट जाएगा, और यहां माइनस 3Y और यह प्लस 2Y हो गया, तो हमारे पास घटन यदि 20 है, तो समीकरण 1 यह 2 से हम X का मान गयात कर सकते हैं, तो समीकरण 1 से गयात कर लेते हैं, समीकरण 1 से, क्या मिलेगा? x-3 गुणे 20 बराबर माइनस 10 मतलब x-60 बराबर माइनस 10 तो x का मान कितना आया बच्चों 50 और x आपने क्या माना था नूरी की आयू और y हमने क्या माना था सोनू की आयू इसका मतलब कि नूरी की आयू कितनी हो गई नूरी की आयू कितनी हो जाएगी बच्चों 50 years पचास वर्स 50 years और सोनु की आयू कितनी हो जाएगी बच्चों यह है उसकी present age होगी वर्तमान आयू होगी और वह हमने वाई कामान कितना निकाला है 20 तो 20 years ठीक है बच्चों समझ में आया आपको तो देखे यह प्रस्ण है अभी हम एक और प्रस्ण इस पर हल करेंगे बहुत आसान लेकिन थोड़ा सा ध्यान देकर हल करने के लिए होता है अब बच्चों हम उस पर चर्चा करें कि समीकरण अगर रैखिक नहीं है तो हम कैसे परिवर दिवर्तित करेंगे देखिए उधारण के जरीए मैं आपको इसको दिखाता हूं पहला समीकरण देखिए बच्चों दो बटे एक्स लिखा है टू अपान एक्स है जब और यहां प्लस थ्री अपान वाई है और यह इक्वल टू थर्टीन है और दूसरे वाले समीकरण यह रेखिक नहीं है क्यों क्योंकि रेखिक होने के लिए एक्स और वाई की घात को कितना होना चाहिए एक जो कि यहां नहीं है हम इसको कैसे बनाएं तो देखिए हम एक अपान एक्स एक बटे एक्स को कुछ माल लेते हैं यू माल ले और एक बटे वाई को हम वी माल ले तो हम हमारा पहला समीक्रण बच्चों क्या हो जाएगा 2u हो जाएगा प्लस 3v हो जाएगा इकवल टू 13 इसको तीन नंबर कर देते हैं और दूसरा समीक्रण हमारा हो जाएगा 5u minus 4v equal to minus 2 अब देखिए हमारे ये दोनों समीक्रण किस में परिवर्तित हो गए, यह रेखिक में परिवर्तित हो गए, क्या करना होगा, समीकरण 1 को, हमें 3 को भाग देना होगा, जिसको हम cancel out करना चाहें, तो हम 4 से eliminate करना है, तो हम V को eliminate करते हैं, तो इस समीकरण को 4 से, और दूसरे वाले समीकरण को किस से, पहले वाले के V के गुणां क्या बन जाएगा बच्चो एट यू प्लस ट्वेल वी इक्वल टू थर्टीन फोर जा तेरा गुणे चार बावन होता है बच्चो और दूसरे समीक्रण में आएंगे तो पंदरा यू माइनस बारा वी तीन इंटू चार और तीन से माइनस दो को करेंगे तो माइनस सिक्स अब आप देखेंगे ये दोनों समान हैं और चिन विपरीत हैं तो ये कट गया जोड़ना होगा पंदरा और आठ को जब हम जोड़ेंगे बच्चो तो कितना मिलेगा मुझे पंदरा और होता है 23 तो 23 यू हुआ और इधर आप बावन में से 6 को घटाएंगे तो 46 होगा तो यू का मान कितना आएगा बच्चो दो आजाएगा इस यू के मान को समिक्रण 3 या 4 में हम कहीं रख दें तो आपको क्या मिलेगा 2 कुने 2 प्लस 3 वी बराबर 13 तो यहां से 3 वी कितना हो यह 13 और 4 इधर आएगा 2 इंटू 2 4 हुआ इधर आके घटेगा तो 9 आएगा तो वी कमान कितना हुआ 3 लेकिन प्रश्ण बच्चों यू और वी का नहीं था प्रश्ण एक्स और वाई का था तो आपका उदेश यू और वी निकालना नहीं है आपका उदेश क्या निकालना दो तो इसका मतलब एक बटे एक्स बराबर कितना हुआ दो इसी तरह से एक बटे वाई वी है और वी कितना निकला तीन तो इसका मतलब एक बटे वाई अगर तीन है तो वाई कितना हो जाएगा बच्चों ये रसी प्रोकल व्यूत करम हो जाएगा तो एक बटे तीन और य किसमें रैखिक समीकरण में, थोड़ा सा और अच्छा प्रश्ण और थोड़ा सा इस तर को बढ़ाते हुए, यह आसान थोड़ा सा था, अब थोड़े से और अच्छे प्रश्ण की ओर बढ़ते हैं, इसके दूसरे भाग की ओर, और ये बच्चों बहुत महत्वपूर्ण प दूसरे में, वो 10 अपान X प्लस Y है, यहां दोनों एक साथ आ रहे हैं, और 2 अपान X माइनस Y है, अगर बच्चों ये ऊपर दिये होते, नूमरेटर अंस में, तो हम कह देते हैं, लेकिन नहीं हैं, इसी परकार से दूसरा समीकरण हमको जो दिया है, तो हम क्या करें, वो य X-Y को क्या मालने, U मालने और 1 अपान X-Y को V मालने, तो हमारा पहला समीकरण क्या हो जाएगा, 10U प्लस 2V इक्वल तो 4, यह हमारा समीकरण हो गया, अब हम दूसरे समीकरण की बात करें, वो क्या दिया था, 15 अपान X-Y इक्वल तो 15U-5V-2 यह हमारा दूसरा समीकरन अब आप इन दोनों को आसानी से हल कर लीजिए क्या मिलेगा बच्चों हमें क्या मिल जाएगा यू और व का मान तो हम समीकरन 2 को किस से हल कर दे आसान पत कौन से हैं गुणांग किसके हैं वी के तो हम इस वाले को पहले समीकरन को दूसरे के गुणांग से मतलब 5 से और दूसरे वाले को पहले के गुणांग से अर्था 2 से गुणा कर देंगे तो देखिए पहला समीकरन अब क्या बन जाएगा 20U प्लस सॉरी यह पचास पांच से गुणा कर रहे हैं तो यह 50 हो जाएगा 50U प्लस 52 जा 10V इक्वल तो 54 जा 20 हो जाएगा बच्चों और यहां पर जब आप मल्टिप्लाई करेंगे गुणा करेंगे तो 2 से 15 होगा तो कितना हो जाएगा 30U फिर माइनस 10V इक्वल तो माइनस 4 अब आप देखिए यह बराबर हैं और इनके चिन्विप्रीत हैं तो यह क्या होंगे कैंसिल आउट होंगे और यह दोनों जुड़ जाएंगे अब तो यह हो जाएगा 50 और 30 मिलके 80U और इधर आपका यह माइनस हो जाएगा 16 तो यू का मान कितना आएगा बच्चों 16 बटे 80 अर्थात 1 बटे 5 इस मान को आप समिकरण 1 या 2 में कहीं भी लिख ले हम समिकरण नंबर 1 में लिख देते हैं जब हम यहां लिखेंगे बच्चों तो यह क्या मिलेगा 10 10 देखिए गुने 1 बटे 5 प्लस 2V इक्वल टू 4 है यह 5 से 10 कैंसल होगा तो 2 बचेगा और आ और में से माइनस means V की value एक आ जाएगी अब आप देखिए आपने इसको क्या माना था U और इनको क्या माना था V अब हमारा जो नया समिकरण होगा वो बच्चों देखिए क्या मिलेगा 1 अपाउन X प्लस Y हमने U माना है और U का मान कितना है 1 अपाउन 5 है इसी प्रकार 1 अप X प्लस Y इक्वल टू 5 और यहां से क्या मिलेगा X माइनस Y इक्वल टू 1 यह equation नमबर 3 और यह equation नमबर 4 ठीक है अब यह दोनों हमारे X Y हो गए मतलब रैखिक के अंदर रैखिक फिर बन गया और इनको हल करना तो बहुत आसान है देखिए X प्लस Y क्योंकि यहां पे आपके गुणांक पहले से बराबर हैं और X माइनस Y इक्वल टू 1 है हम दोनों को एड़ कर दें जोड़ दें तो यह 2X इक्वल टू 6 तो X का मान कितना हो जाएगा 3 और हम इस X के मान को यहां रखें या इसमें यहां रखें अर्थात समीकरण 3 या समीकरण 4 किसी में भी रखते है तो हमें कितना प्राप्त हो जाएगा Y का मान मतलब त्यमीकरण 3 में रखने पर 3 प्लस Y इक्वल टू 5 तो Y की वैलू आएगी 2 तो हमारा उत्तर क्या निकला हमारा आंसर फाइनली क्या निकला X इक्वल टू 3 एंड Y इक्वल टू 2 यह हमारा फाइनल आंसर है तो ऐसे हमें उससे मिलने वाले मान को जब हमने रखा तो पुना हमारे पास रहखिक समीकरण हुआ और फिर हमने उसको हल किया तो हमारा उत्तर हमें प्राप्त हुआ अब इसी से संबंदित हम एक और प्रस्ण आपके साथ डिसकस करेंगे अभी अगला वह बहुत महतुपूर्ण है तो आईए बच्चों देखते हैं आप देख रहोंगे बच्चों कि यहां एक चित्र है इस चित्र में आप नाव देख रहे होंगे और यहां भी एक नाव देख रहे होंगे एक नाव इधर की तरफ चल रही है और एक नाव इधर की तरफ चल रही है अर्थात हम यह भी कह सकते हैं कि ये बच्चा इधर से ना ले कर गया और फिर इधर से वापस आ रहा होगा तो आप जानते हैं कि मान लीजिए कि इसकी धारा ऐसे बह रही हो ऐसे धारा बह रही होगी जब ऐसे धारा बहेगी तो पहली दशा में वो क्या कर रहा है धारा की दिशा में जा रहा है औ हम जब विपरीद चलते हैं तो हमारी गति कम हो जाती है, ये कुछ वैसा ही है जैसा कि हम लोग गर्मी के दिनों में जब बहुत तेज लू चल रही होती है और हम cycle से जा रहे होते हैं मेहनत करते हुए तो हमें तब मेहनत जादा करनी पड़ती है जब हम हवा के विपरीद साइकल चलाते हैं और जब हवा के साथ हम लोग चलते हैं हवा की दिशा में हम लोग अपनी साइकल चलाते हैं और पेडल मारते हैं तो हमें मेहनत कम करनी पड़ती है और हवा का जो गती है वो भी हमें सहयोग करती है आसानी से आगे जाने के लिए तो इस मजलार प्रश्ण को बच्चों देखा जाए क्या कहते हैं जो हम धारा की दिशा में जाएंगे तो अनकूल और विप्रीत चलेंग अब आपसे पूछा जा रहा है धारा की चाल और नाओ की इस्थिर पानी में या इस्थिर जल में चाल ग्याद कीजिए तो बच्चों बहुत आसान तरीके से आप ग्याद करें क्या करें सबसे पहले यहाँ पर नाओ की इस्थिर जल में चाल मालने हम लिख देते हैं नाओ लिखिये किलो मीटर में उस समय लिखा घंटे में तो हमारे लिए आसान क्या है हम इसको कीलो मीटर प्रतिघंटा माल लें इसी प्रकार धारा की चाल को हम लोग क्या ले लें धारा की चाल को हम वाई कीलो मीटर प्रतिघंटा माल लेते हैं ठीक है बच्चों अब देखें कि ह में दो बातें कही गई एक अनकूल और एक प्रतिकूल तो नाव की धारा के प्रतिकूल चाल प्रतिकूल मतलब जब धारा के हम विपरीद चल रहे होंगे तो क्या होगी जब धारा के विपरीद जाएंगे तो कम होगा तो इसका मतलब नाव में से धारा की चाल घटाएंगे वो हमारी चाल हो जाएगी नाव की उस दशा में और कितनी होगी x-y km पति घंटा और अनुकूल में कितनी होगी नाव की धारा के अनुकूल अब धारा के अनुकूल धारा की दिशा में हम चल रहे हैं तो क्या होगा तब कितना होगा बच्चों जुड जाएगा क्योंकि हमें धारा सहयोग कर रही है धारा सहयोग कर रही है अनुकूल चाल कितनी हो जाएगी, दोनों जोड दी जाएगी, और ये कितना हो जाएगा, X प्लस Y किलो मीटर प्रति घंटे, ठीक है बच्चों, अब हमारे पास ये दोनों चालें ग्यात हो गई, आपको बच्चों एक सूत्र मालूम होगा, कि चाल का सूत्र क्या होता है, च किलो मीटर, 10 घंटे में 30 किलो मीटर, ठीक है बच्चों, और फिर हमसे कहा जा रहा है, धारा के अनुकूल 44 किलो मीटर, मतलब 10 घंटे में हम 30 किलो मीटर जाएगे, और 44 किलो मीटर दोनों मिला के कितना समय लगा, 10 घंटे, तो समय का यहां से अगर हम सूत्र बना लें, तो हमारे लिए आसान हो जाएगा कुल समय क्यों की दिया हुआ है तो वो कितना हो जाएगा दूरी बटे चाल हो जाएगा दूरी बटे चाल हो जाएगा अब आप देखिएगा आपको समीकरण कैसा प्राप्त होगा प्रथम इस्तिती फरस्ट केस पहली इस्तिती में आपको क्या y और कुल कितना समय लगा 10 घंटे यह हमारा पहला समीक्रण प्राप्त हो गया बच्चों अब हम दूसरा देखते हैं क्या कहा जा रहा है 13 घंटे कुल समय कितना 13 घंटे लगा बच्चों है ना कुल समय कितना लगा 13 घंटे और कितना है 40 किलोमीटर तो 40 बटे कहा प्रतिकूल X-Y और 55 अपान X-Y यह समीकरण 2, और जरा आपने पिछले प्रश्ण को आप देखिए, तो इसी प्रकार के समीकरण वहाँ आपको प्राप्थ हुए थे, ठीक है बच्चों, इसी प्रकार का समिकरण प्राप्थ हुआ था जो हमने पिछला प्रश्ञ किया था। मैं आपको दिखाओं देखिए ऐसा ही था यहाँ पे इसका गाग यह हम भी हमने हल किया है। हमने उसमें क्या किया था हम लोगों ने उसमें क्या किया था हमने एक बटे x-y और एक बटे x-y को कुछ मान के रैखिक में परिवर्तित कर लिया था यहां भी वही करिए 1 upon x-y को u ले लीजिए और 1 upon x-y को v ले लीजिए क्या हो जाएगा बच्चों जब इसे ही आप यह मानेंगे तो पहला समीकरण आपका क्या बन जाएगा 30u 30u plus 44v equal to 10 यह समीकरण नमबर 3 और दूसरे में आप रखेंगे तो 40u plus 55v equal to कितना है बच्चों 13 घंटे है था तो इसको हम equal to 13 लिख देंगे ठीक है बच्चों 13 घंटे 13 घंटे हमने यहाँ पर 10 लिख दिया था वो 13 होगा देखिए 13 घंटे लिखा है ठीक है बच्चों अब देखें आप यह हमारा समीकरण नमबर 4 आ गया सही है बच्चों अब इन्हें मुझे हल करना है हल करना कितना आसान था मै आप यू को हटा लीजिए यू को अगर हम विलोपित करना चाहेंगे तो कैसे कर पाएंगे इसका विलोपन कैसे होगा देखें दोनों में गुणांक देखें तो जीरो जीरो दोनों में लगा है तो जीरो से हमारा काम पहले से बराबर है किसको बराबर करना है तीन और चार को तो समिक्रण 3 को आप 4 से गुणा कर दें और समिक्रण 4 को आप 3 से गुणा कर दें जैसे ही आप ये गुणा करेंगे तो आपको क्या मिलेगा पहला समिक्रण आपको मिल जाएगा 120U प्लस किस से गुणा कर रहे हैं हम 4 से तो 4 x 44 करेंगे 176 आएगा ठीक है बच्चों V बराबर और फिर 4 से जब आप गुणा करेंगे 10 को तो 40 आजाएगा और फिर नीचे 3 से करेंगे तो 1 upon 20U प्लस अब 3 से करेंगे तो 165 पचपन इंटू 3 165 और 13 इंटू 3 39 और देखे ये वाला पद हमारा बराबर हो गया लेकिन चिन दोनों के प्लस में हैं तो हमें घटाना है तो नीचे वाले समिकरण चिन परिवर्त है ये कट गया अब यहाँ 176 में से 165 को जब आप घटाएंगे तो कितना आएगा 11 आएगा और V बचेगा और यहाँ बच्चों घटेगा तो कितना मिल रहा है हमें घटाने पर ये 1 मिला तो V का मान कितना हो गया बच्चों एक बटे 11 इस V के मान को आप कहीं भी लिख लीजिए समिकरण 3 में या समिकरण 4 में आपकी 4 तो 30 U equals to 4 इधर आएगा तो minus हो जाएगा 6 हो गया तो U का मान कितना 1 upon 5 6 से 30 cancel हुआ तो 1 upon 5 अब आप इन दोनों को कहां रखना था आपको जहां आपने इन्हें U और V माना है अर्थात हमारे अगले जो दो समिक्राण U और V के मान रखके बनेंगे वो क्या बनेंगे देखिए 1 upon X minus Y को हमने क्या माना था हमने माना था U और U का मान 1 upon 5 तो equal to 1 upon 5 और 1 upon X plus Y को हमने क्या माना था हमने इसे माना था V और वो कितना आया है 1 upon 11 तो ये वाला समिक्राण क्या बन गया ये बन जाएगा X minus Y बराबर 5 यह 5 नमबर और यहां से मिलेगा X प्लस Y बराबर 11 समिकरण नमबर 6 अब यह दोनों समिकरण जो मैं आखरी में आपको दिखा रहा हूं यह बहुत आसानी से आप सहल कर लेंगे दोनों को सिर्फ जोड़ना है और जोड़ते ही आपका उत्तरग्यात हो जाएगा जाएंगे वो एक दूसरे को क्या करेंगे कैंसल आउट करेंगे तो X जुड़ेगा क्या मिलेगा 2X Y कैंसल एक 5 और 11 को जोड़ेंगे 16 तो X कमान कितना हो गया X कमान 8 आठ आ गया इसका मतलब क्या हुआ कि X कमान 8 इस X कमान को अगर हम यहां लिख दें तो हमारा हल करने पर Y कमान कितना आ जाएगा Y कमान बच्चो कितना आ जाएगा Y कमान 3 इसका मतलब कि नाव की इस्थिर जल में चाल कितनी हमने प्राप्त की 8 कीलो मीटर प्रतिघंटा अंत में आप लिख देंगे और धारा की चाल बराबर 3 कीलो मीटर प्रतिघंटे ठीक है बच्चों यह प्र में हमारे पास इन दोनों में से कोई एक चाल दे दी जाती है और दूसरे की चाल ग्याद करने के लिए कहा जाता है तो यह यहां आपने जो सीखा है इसको हमें पुना एक बार द्रिगात में भी करना होगा बहुत महत्वपूर्ण प्रिच्छा की द्रिश्टी से तो बच्च बहुत अच्छे से समझ कर और समझ में आने के बाद प्रतिक प्रकार के प्रशनों को हल किया होगा अब आपका काम यह है कि आप अपनी NCRT की किताब से इसके सभी प्रशनों को हल करें और अपनी प्रेक्टिस अच्छी करें तब तक के लिए बच्चों घर में रहें अच्छत रखें धन्यवाद